एक ऐसी घटना जो हमारे समाज और अस्तित्व को गहराई से छू गई। ये देश को कपाने वाली एक डरावनी घटना थी जहां सच्चाई के पर्दे का बंटवारा हुआ और हिंसा और धोखे का जाल सामने आया। 1992 Ajmer rape case. सब कुछ शुरू हुआ था Rajasthan के Ajmer शहर में, जिसका असर आज भी हमारे दिल पर है। इस घटना के समय भारत गूंज उठा था और इसने समाज पर गहरा प्रभाव छोड़ा था। स्वागत है आपका चैनल में, मेरा नाम है हिमांशी और इस वीडियो में हम ajmer 92 case के बारे में विस्तार से बात करेंगे और इसके पीछे की सारी घटनाओं को समझेंगे। 1992 में Rajasthan के एक शहर Ajmer के एक girls school Sophia senior secondary school की एक नाइन्थ क्लास की छात्र ने एक लड़के से दोस्ती की और उस जवान लड़की ने एक भयानक दृश्य का सामना किया जिसे समझना मुश्किल है। उनकी दोस्ती समय के साथ मजबूत होती गई। लड़के के दबाव में आकर लड़की उसके साथ एक फार्म हाउस पे जाने के लिए तैयार हो गई। दोनों ने वहां पहुंच के एक दूसरे के साथ आपसी संबंध बनाए, पर लड़के ने लड़की की ऑब्जेक्शनल स्थिति में तस्वीरें लेना शुरू कर दिया और ब्लैकमेल किया कि अपनी दोस्त को लेके आओ, नहीं तो फोटोज लीक कर दूंगा। और अगली बार जब वो अपनी दोस्त को लेके आई तो इस लड़के के साथ एक और लड़का था और दोनों ने मिल के इन लड़कियों को रेप किया और फिर से ऑब्जेक्शनल फोटोज खींच के ब्लैकमेल किया। और धीरे-धीरे ऐसे ही ब्लैकमेल करते हुए इन लोगों ने अपने दोस्तों को इस नीच हरकत में शामिल किया। ऐसी कॉम्प्रोमाइजिंग पोजीशंस में ऑब्सीन तस्वीरें खींच के लड़कियों को विक्टिमाइज किया और 250 लड़कियों का रेप और sexual exploitation किया। और यही था वो वक्त जहां भारत का सबसे बड़ा सेक्स स्कैंडल शुरू हुआ, जिसमें अधिकांश लड़कियां काफी अमीर घरों से थी और यही उनकी चुप्पी का कारण था। लेकिन जब लड़कियों ने धीरे-धीरे करके सुसाइड करना शुरू किया, तब लोग सोच में पड़ गए कि ऐसी क्या बात है जो अचानक नाइन्थ से ट्वेल्थ क्लास की लड़कियां आत्महत्या कर रही हैं। लोग इस सवाल का जवाब ढूंढ रहे थे कि उसी दौरान लड़कियों की तस्वीरें फैलने लगी। इन लड़कों ने जिन फोटो स्टूडियोज में लड़कियों की तस्वीरें डेवलप करने के लिए दी थी, उन्हीं के वर्कर्स ने इन्हें लीक किया और जल्द ही लोकल मीडिया हाउसेस ने उन्हें रीच करना शुरू किया। लेकिन जो मीडिया हाउसेस को तस्वीरें मिलने पर कार्यवाही करनी चाहिए थी, क्लेम है कि उन्हीं के लोगों ने सेक्सुअल फेवर्स और मनी डिमांड किया, यही धमकी देते हुए कि फोटोज लीक कर देंगे।
पर एक लोकल न्यूज़पेपर दैनिक नवज्योति के एडिटर दीन बंधु चौधरी ने सारी फोटोज और डिटेल्स के साथ इस खबर को फ्रंट पेज पे छापा और, और पुलिस की इंक्वायरी शुरू हुई। दीन बंधु ने सोच लिया था कि यही एक तरीका है जिससे एडमिनिस्ट्रेशन एक्शन लेने के लिए मजबूर हो सकता है। एफआईआर लॉन्च हुई और चारों तरफ अजमेर में हिंसा और प्रोटेस्ट की खबरें फैली, जिसकी वजह से तीन दिन अजमेर को बंद करने की घोषणा हुई। शहर में फैल रही तस्वीरों से आरोपी के चेहरे भी दिख रहे थे और पता चला कि इस स्कैंडल के पीछे के मास्टरमाइंड थे Farooq Chishti, Ajmer यूथ कांग्रेस के प्रेसिडेंट नफीस चिश्ती, वाइस प्रेसिडेंट और अनवर चिश्ती जॉइंट सेक्रेटरी। ये लोग इन्फ्लुएंशियल खादिम्स की फैमिली से बिलोंग करते थे जो Ajmer sharif दरगाह की सेवा करते हैं। जैसे ही इन लोगों का नाम सामने आया, सब कुछ साफ हो गया। पता चला कि अथॉरिटीज को तो इस दर्दनाक कहानी के बारे में सब मालूम था, लेकिन इन लड़कों के पॉलिटिकल कनेक्शन और इन्फ्लुएंशियल पोजीशन की वजह से कोई एक्शन नहीं लिया गया। पुलिस की जांच के बाद लगभग 30 विक्टिम्स का पता चला, लेकिन जैसे ही वो सामने आए, उन्हें और उनके परिवारों को धमकी दी गई कि वो पुलिस एफआईआर नहीं करेंगी, नहीं तो उनको मार दिया जाएगा, क्योंकि एक्यूजर सोशली एंड फाइनेंशियली काफ़ी इन्फ्लुएंशियल पोजीशन में थे। लड़कियों का बाहर आना और अपने लिए खड़ा होना मुश्किल हो गया था। थर्टी में से 18 लड़कियां डर गई और पुलिस रिपोर्ट दर्ज करने से इनकार कर दिया, लेकिन उनको फिर भी मृत्युदंड की धमकी दी गई, जिस वजह से और 10 लड़कियां पीछे हट गई। अंत में सिर्फ दो लड़कियां बची जो धमकियों के बावजूद हार नहीं मानी और केस लड़ने का फैसला किया। उन दो लड़कियों के रिपोर्ट के आधार पर पुलिस ने 18 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की। Farooq Chisty, जो कि मुख्य आरोपी थे, उसे कोर्ट के वकीलों ने एक मेंटल बीमारी से जूझता हुआ पेशेंट साबित किया, जिसकी वजह से उन्हें लंबे समय तक कस्टडी में रखा गया। लेकिन एक फास्ट ट्रैक कोर्ट ने 2007 में उन्हें दोषी ठहरा दिया और उन्हें गिरफ्तार कर लिया, पर 2013 में हाई कोर्ट ने उन्हें रिलीज कर दिया। 18 लोगों पर बलात्कार और अपहरण के आरोप लगे, लेकिन कुछ लोग भागे हुए थे और कुछ आज भी भाग रहे हैं। कहा जाता है कि तीन आरोपी जमानत पर आ गए थे, जो समाज में बदनाम होने की वजह से खुदकुशी कर गए। Rajasthan हाईकोर्ट ने बाद में कुछ लोगों की सजा के 10 साल तक कम कर दिए, लेकिन the case is still far from being closed. माना जाता है कि इन कल्प्रिट्स के पीएफआई, पाकिस्तान की आईएसआई जैसे ऑर्गेनाइजेशंस के साथ टाइज थे।
मदन सिंह, जो एक वीकली न्यूज़पेपर रन करते थे, उन्होंने इस ट्रेजेडी को एक्सटेंसिवली कवर किया था और उन्हें भी थ्रेटन किया गया टू स्टॉप राइटिंग और इवेंचुअली जो इंसान सच दिखाना चाह रहा था उसका मर्डर कर दिया। मदन सिंह को 1992 में श्रीनगर रोड पे गोली चलाई गई थी। वो वहां से भागने में कामयाब रहे। उन्हें जेएलएन हॉस्पिटल लेके गए, जहां पांच छह लोगों ने हॉस्पिटल में आके उनका मर्डर कर दिया। उनके किलर्स सवाई सिंह, नरेंद्र सिंह एंड और भी लोगों को कोर्ट ने नॉट गिल्टी फाउंड किया। लेकिन शायद मदन सिंह के दो बेटों ने, सूर्या एंड धर्म, जो सिर्फ 8 से 12 साल के बीच थे, उसी समय ठान लिया था कि अपने पिता की हत्या का रिवेंज लेंगे और पिछले 10 सालों में उन्होंने दो ऐसे अटेम्प्ट भी किए। जनवरी 2023 में इस केस की बातें फिर से उठी। Rajasthan में पुष्कर के एक रिजॉर्ट में तीन लोग एक वार्ड काउंसलर पर गोली चलाने लगे। उनमें से एक व्यक्ति हंसकर बोला, मैंने मेरे पिताजी की मौत का बदला ले लिया है। जब पुलिस ने तीनों हमले करने वाले लोगों को पकड़ा और उनको कड़ी गिरफ्तारी के बाद सवाल पूछे, तो उन्हें ये उम्मीद नहीं थी कि ये सवाल उनको भारत के सबसे बड़ी सेक्स स्कैंडल को एक बार फिर जिंदा कर देंगे। एक्यूजर जिसने फायर ओपन की थी वो और कोई नहीं, मदन सिंह के बेटे ही थे और जिसे मारा गया था वो सवाई सिंह ही थे। लेकिन रेप केस के तीन मुख्य आरोपी फारूक, नफीस और अनवर चिश्ती आज भी फ्रीली घूम रहे हैं। 250 लड़कियों के जहन में जो इस स्कैंडल की शिकार हुई थी, वो आज भी वो अंधेरा महसूस कर रही हैं। अजमेर के इतिहास का ये एक डार्क चैप्टर था जिसे शायद भुला दिया गया है, लेकिन उन लड़कियों के जहन से कभी नहीं मिटा है। इस केस के माध्यम से हमें सामाजिक रूप से जागरूक होना चाहिए और ऐसे दरिंदों के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। हमें सुरक्षा की ज़रूरत है, सामाजिक न्याय का समर्थन करना है और एक सुरक्षित समाज की दिशा में प्रयास करना है।